हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी? वेलकम आपका हमारे चैनल पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। तो गाइज, CRSU यूनिवर्सिटी ने अभी नोटिफिकेशन जारी किया था फरवरी में जो रीअपियर के एग्जामिनेशन होते हैं उनके लिए, ठीक है। तो रीअपियर के फॉर्म जो थे भरे जा रहे थे कुछ कोर्सेज के, बीएड को छोड़कर, ठीक है। कुछ बच्चों के कमेंट आए थे कि बीएड के एग्जामिनेशन फॉर्म कब निकलेंगे, जो रीअपियर आई हुई है बच्चों की, जो फरवरी में रीअपियर के एग्जाम होते हैं, ठीक है। तो आज यूनिवर्सिटी ने एक शेड्यूल जारी करा है पेपर के लिए, ठीक है, फरवरी के जो एग्जाम है उनको लेकर और जो आगे रेगुलर के एग्जामिनेशन होंगे बीएड के भी और अदर कोर्सेज के भी, ठीक है, जो मई जून जुलाई में होते हैं, मई जून में, उनके लिए भी, और मतलब वो तो हो गए रेगुलर के, और साथ में फरवरी का भी जो शेड्यूल है वो भी डाल दिया है यूनिवर्सिटी ने, ठीक है। तो देख लेते हैं, ये नोटिस आज ही आया है, ठीक है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, schedule of examination to be conducted during the year 2020-21, ठीक है। तो देखिए क्या क्या दिया गया है इसके अंदर। फर्स्ट दिया गया है under graduate BA, BSc, BCom, BTM, BBA, BCA, BPEd, UTD, university teaching department के जितने भी कोर्सेज हैं, ETC semester first, third and fifth, मतलब जो ये कोर्सेज अभी मैंने बताए हैं अंडर ग्रेजुएट के, इनके semester first, third and fifth के, ठीक है। तो ये एग्जामिनेशन फरवरी में होंगे आपके 19 तारीख से, ये टेंटेटिव शेड्यूल है, ठीक है, पक्का नहीं है, ये थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, 19 फरवरी से, ठीक है। उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन एमए, एमएससी, जैसा कि सेकंड कॉलम में दिया गया है यहाँ पे, post graduate MA, MSc, MCom, MBA, MSc, ये एमसीए, एमपीएड, पीजीडीसीए और अदर, इनके कौन से सेमेस्टर के, first, third and fifth semester के, ठीक है। ये भी 19 फरवरी से हो सकते हैं आपके, ठीक है, टेंटेटिव। उसके बाद थर्ड कॉलम में यहाँ पे दिया गया है रीअपियर एग्जामिनेशन, ठीक है, of semester second, fourth, sixth of UG and PG pass out student, ये रीअपियर के हैं थर्ड कॉलम में, ठीक है, जो बच्चे पास आउट हो चुके हैं, ठीक है, UG PG pass out student of UTD and affiliated college, university में से पास आउट हुए हैं या किसी डिग्री कॉलेज में कोई डिग्री कर रहे थे वो पास आउट है, तो उनके रीअपियर के एग्जामिनेशन यहाँ पे 26 तारीख से होंगे। कब से होंगे? 26 फरवरी से, ठीक है। <clears throat> उसके बाद फोर्थ कॉलम में दिया गया है यहाँ पे, ये देखिए, BEd reappear exam, only reappear, BEd reappear examination first year and second year, ये होंगे आपके मार्च के अंदर, ठीक है, 9 मार्च से टेंटेटिव शेड्यूल है, ठीक है, फरवरी में ना होके ये होंगे मार्च के अंदर रीअपियर के ओनली, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ कॉलम में दिया गया M Ed general and special, B Ed special, D P Ed, B P Ed, B P S, M P S, P G D R P, B A, B S C B Ed, जो इंटीग्रेटेड कोर्सेज होते हैं वो भी आगे इसमें, first, third and fifth semester, ठीक है। इनके एग्जामिनेशन होंगे नौ मार्च से, ठीक है, ये भी टेंटेटिव है, ठीक है। उसके बाद छठे कॉलम में दिया गया है, सिक्स्थ कॉलम में under graduate B A, B S C, B com, B T M, B B A, B C A, B P Ed, U T D, university teaching department, semester second, fourth and six semester, ठीक है। ये आपके होंगे एक सात दो हज़ार इक्कीस से, ठीक है ना। तो ये आपके एग्जामिनेशन चले जाएंगे सातवें महीने में, ठीक है, ये रेगुलर के आगे, ठीक है। अब की बार जैसे मई जून में जो एग्जामिनेशन होते थे वो एक एक महीने आगे कर दिए गए हैं, ठीक है। किसी के जुलाई में होंगे और किसी के अगस्त में होंगे, ठीक है। उससे आगे दिया गया post graduate programme M A, M S C, M com, M B A, M C A, M P Ed, ठीक है। इनका भी रेगुलर का जो शेड्यूल दिया गया है सातवें मंथ में, ठीक है। तो इनके भी सातवें मंथ में होंगे, ठीक है। यहाँ पे जुलाई में चले जाएंगे एग्जामिनेशन, जो जून में, मई जून में होते थे, ठीक है। उसके बाद आठवां जो कॉलम दिया गया है ये दिया गया है बीएड रेगुलर के लिए, BEd first year and second year regular. अब की बार इनके एग्जामिनेशन अगस्त में होंगे। कब होंगे? अगस्त में, दो आठ दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। उसके बाद नाइन्थ कॉलम दिया गया है यहाँ पे एमएड रेगुलर के लिए, इनके भी अगस्त में ही एग्जामिनेशन होंगे, ठीक है। ये सब टेंटेटिव है, आगे पीछे थोड़ा बहुत हो सकता है। और कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर जो बीएड के हैं रीअपीयर के फॉर्म नहीं निकले हैं वो, तो वो कब निकलेंगे, ठीक है। तो ये फॉर्म आपके निकल सकते हैं अभी जनवरी के लास्ट वीक में, अदरवाइज फरवरी के फर्स्ट वीक में निकल आएंगे लगभग, ठीक है ना। तो क्योंकि मार्च तक तो एग्जामिनेशन होने वाले नहीं, ठीक है, क्योंकि मार्च में ही आपके एग्जामिनेशन होंगे, फरवरी के महीने में आपके एग्जामिनेशन नहीं है बी एड के, ठीक है। तो एक, एक महीने से ज़्यादा का टाइम और बचा है, तो कभी भी आपके फॉर्म निकल सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.